Hello everyone, welcome back to my channel Kunj official और your channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नीचे बेल आइकन उसे प्रेस जरूर कर ले। आज है दिवाली, जी हाँ आज है 25 तारीख और आप सभी को मेरी तरफ से happy Diwali, wish you a very happy Diwali. और आज मैं वीडियो बनाने वाली हूँ भाई दूज के बारे में। जी हाँ, अक्सर आप लोग की क्यूरियस आ रही है कि भाई दूज कैसे करते व्रत, भाई दूज में क्या क्या लगता है और क्या क्या सामग्री, पूजा की सामग्री क्या क्या लगती है। तो मैं सोची क्यों ना आप लोगों के लिए एक वीडियो बना दिया जाए ताकि आप लोगों को इससे आसानी हो सके इस वीडियो को देख के पूजा करने में। तो आइए सबसे पहले आप लोगों को बताते हैं, भाई दूज जो है वो कार्तिक मास की द्वितीया को मनाया जाता है। जी हाँ, तो ये है पूजा सामग्री। लकड़ी की दो चौकियाँ भगवान विष्णु, देवी लक्ष्मी और भगवान गणेश की मूर्ति को रखने के लिए, और दूसरा भाई के लिए। दूसरा चौकी को ढकने वाला एक लाल कपड़ा देवताओं के लिए होता है। तीसरा है एक कपड़ा रुमाल या रुमाल। चौथा है रोली या कुमकुम टीका लगाने के लिए चंदन। पांचवा है साबुत नारियल अपनी भूसी के साथ। छठा है बिना खोल के एक पूरा सूखा नारियल। सातवां है एक आरती थाली। आठवां है पीतल के दो दीपक। नौवां है दीप जलाने के लिए घी या तेल, एक देवताओं के लिए और दूसरा भाई की आरती उतारने के लिए। 10वां है कपास की बत्ती। 11वां है अक्षत। 12वां है मिठाई। 13वां है पान और सुपारी। चौथा है दक्षिणा। 15वां है पुष्प। 16वां फल। 17वां है कलाई के चारों ओर बांधने के लिए कलावा या मौली, डरा हुआ रंगीन धागा। 18वां है भोग देवी लक्ष्मी और भगवान विष्णु को तैयार करें। तो ये थी पूजा सामग्री, भाई दूज पूजा सामग्री। और आइए अब आप लोगों को पूजा करते वक्त जो मंत्र उच्चारण किया जाता है वो मंत्र मैं आपको लोगों को बताती हूँ। भाई दूज मंत्र। गंगा पूजा यमुना को, यामी पूजी रमिराज को, सुभद्रा पूजी कृष्ण को, गंगा यमुना नीर बहे, मेरे भाई आप बढ़े फले फूले। तो ये था भाई दूज मंत्र जो आप पूजा करते वक्त इस मंत्र का जाप कर सकती हैं। भाई दूज 2022 की तारीख, जी हाँ, भाई दूज 2022 तिथि 26 अक्टूबर 2022 है। भाई दूज का शुभ मुहूर्त क्या है? भाई दूज का शुभ मुहूर्त भाई दूज बुधवार 26 अक्टूबर 2022 को है। भाई दूज अपराह्न का समय दोपहर 1:18 से दोपहर 3:33 तक है।
Bhai Dooj puja vidhi. भाई दूज के दिन बहनें स्नान कर इष्ट देव भगवान विष्णु या भगवान गणेश की पूजा की जाती है। इस दिन भाई के हाथों में सिंदूर और चावल का लेप लगाने के बाद उस पर पान के पत्ते, सुपारी, चांदी का सिक्का रखा जाता है। इसके बाद भाई के हाथ पर दिए गए पानी डालते हुए भाई की उम्र लंबी हो इसके लिए मंत्रों का उच्चारण किया जाता है। इसके अलावा बहनें भाई माथे पर तिलक लगाकर उसकी आरती भी उतारती है और फिर कलाई पर कलावा बांधती हैं। फिर वे भाई का माखन मिश्री या मिठाई से मुंह मीठा करवाती है और अंत में आरती करती हैं। इस दिन भाई अपने बहनों के घर जाते हैं और भोजन कर उन्हें उपहार देते हैं। और ज़्यादा जानकारी चाहिए तो मैं आई बटन में भाई दूज का लिंक लगा दूंगी, आप वहां से चेकआउट कर सकते हैं। कैसा लगा आप सभी को हमारा ये वीडियो प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। मेरे वीडियो को एंड तक देखने के लिए दिल से धन्यवाद। Thanks for watching, keep support.